नमस्कार दोस्तों आम से विका स्वागत है मारी यूटूब चनल सक्सेस राम गड़ में दोस्तों जार्खन में जो है जार्खन अस्टेट मेनरल डेवलप्मेंट कोर्परेशन्स लिमिटेड के दवार यहाँ पर जो है माइन्ट्स मेनेजर्ज की पोस्ट के जो है निउ रिक सेलेक्शन होने वाली है और अगर आप इसमें सेलेक्टेड होते हैं तो उनको जो है 47,290 रुपिया आपको पर्मा सेलेरी आपको यहां पर दी जाए ठीक है तो अच्छी पोस्ट है अगर आप इसमें अप्लाइ करना चाहते हैं तो अगर आप इलिजिबल होंगे तो आप बिल्कुल जो है इसके लिए आविदर कर सकते हैं तो कौन से किने आप इसमें अप्लाइ कर पाएंगे क्या क्वालिफिकेशन आपको यहां पर लिजा रही है इंटर्वियो का वेन्यो एंड टाइम आपका क्या निधारित की गई सारा डीटेल्स आपको इस वीडियो में आ तो सबसे पहले आपको यहां पर मिल जाये करें तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तों यह इसका सौर्ट नोटिस यहां पर जो है रिसेंट्री में जारी हुए जार्कन अस्टेट मेंडल डेवलप्मेंट कोर्परेशन लिमिटेड के दुआरा वाल किन के सम्मादित में ठीक है और यह जो है आपकी प्यूर्ली जो है कॉंटेक्च्वल बेशिस पर यहां पर होने वाली है तो अगर आप इलीजिवल होंगे तो आप बिल्कुल इसके लिए आविदन कर सकती है जो नेम और पोस्ट आपको यहां पर दी गई है तो फस्ट में जो है एक ही सीट यहां पर निर्धारित की गई है और इसके लिए जो केंडिट अपलाय करना चाहते हैं उसके लिए जो क्वाइलिफिकेशन यहां पर ली जा रही है तो अगर आप फुल टाइम डिग्री या फिर डिप्लोमा इन माइनिंग इंजरिंग विद फर्स्ट क्ल माइनिंग इंजरिंग से कर रखे होंगे एंड साथ में अगर फर्स्ट क्लास मैंस मैंजर सार्टिफिकेट होगा तो आप बिल्कुल जो है इसके इंटर्यू में सामिल हो सकते हैं जो डेट टाइम एंड जो वेन्यू आपका दिगई है इंटर्यू के लिए तो यहां पर आ नेपाल हाउस एरिया डोरंडर रांची 834-02 यह आपका जो है वेन्यू दिगई है इसी वेन्यू में जो है आपका 21 अक्टूबर 2021 को साड़े 11 जैसे जो है आपका यहां पर इंटर्यू होने वाली है तो अगर आप इलिजबल होंके तो आप जो है 21 अक्टूबर को जो है इ में पर इंटर्यू के दोरान इसमें अगर आप यहां पर यहां पर यहां तो इसमें आपका किसी परकार की जो है टीए यहां पर यहां पर नहीं दी जाएगे ठीक है स्टार्टिंग में यहाँ पर जो candidate सेलेक्टेड होती है उनको जो है one years के लिए यहाँ पर आपका contract basis पर आपको यहाँ पर रखी जाएगे देन जैसा आपका यहाँ पर one years में performance कानते हैं या work में आपका जो है experience होती है उसके according जो है यहाँ पर extend की जाएगी ठीक है